अस्सलाम वालेकुम, welcome to my channel lifestyle with Moona. उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज मैं जिस रेसिपी के साथ आई हूँ ये रेसिपी है जी स्टीम रोस्ट। बहुत ही मज़ेदार बनता है, फुल जूसी, जो शादियों में भी हमें स्टीम रोस्ट हम खाते हैं ये वो रेसिपी है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी ऑन कर लें। So let's start the video. Steam roast बनाने के लिए यहाँ पे मैंने चिकन लेग पीस लिए हैं और इस तरह से मैंने इसके कट्स लगवा लिए थे। और ये जो कट्स लगवाने से ये होगा कि मैरिनेशन अच्छे तरीके से हो जाएगी। और यहाँ पे ये टेन पीसेस मैंने लिए हैं और टू के जी इसका वज़न था, इतने ये लेग पीसेस हैं। अब हम चिकन की ना डीप क्लीनिंग इसकी करेंगे, अच्छे तरीके से ये साफ़ हो जाए। तो सबसे पहले हम यहाँ पे लेंगे पानी। पानी तकरीबन समझ लें मैंने डेढ़ जो है ना लीटर मैंने इसके अंदर पानी डाला, क्योंकि इसको हमने पूरा डिप करना है। और डेढ़ कप मैं इसके अंदर जो है वाइट जो विनेगर है वो मैंने ऐड कर दिया है। अब मैं इसके अंदर जो है लहसुन का जो है पेस्ट वो मैं ऐड कर रही हूँ। टू टेबल स्पून मैंने लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ नमक। नमक भी दो बड़े चम्मच जो हैं वो मैंने इसके अंदर ऐड कर दी हैं। अब हम इन सबको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और कि चिकन जो है सारा इसके अंदर डिप हो जाए और तकरीबन एक से दो घंटे के लिए इसको रख देंगे कि अच्छी तरह से ये वॉश हो जाए। चिकन को मैंने अच्छे तरीके से वॉश करके अब इसको मैं फ्राई होने के लिए रख रही हूँ। इनका सिर्फ हमने इसके ऊपर हल्का हल्का सा हमने इसका कलर करना है, हमने इसको बहुत ज़्यादा फ्राई करना है, सिर्फ तेज़ आंच पे इसको पाँच मिनट के लिए बस इसको फ्राई करना है, हल्का हल्का सा कलर आ जाए। और जब ये सारे पीसेस फ्राई हो जाएंगे तो हम इसको साइड पे रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए और इसका ऑयल भी निकल जाए। चिकन को मैरिनेट करने के लिए अब हम उसका मिक्सचर तैयार करेंगे। सो मिक्सचर तैयार करने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया दही, ये वन के जी दही है। इसको अच्छी तरह बीट करेंगे हम, कोई भी यहाँ पे इसके लम्स नहीं रहने चाहिए। अब इसके अंदर जो है मैं four tablespoon lemon juice add कर रही हूँ, आप फ्रेश लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ जी चाट मसाला। चाट मसाला और मैंने टू टेबल स्पून जो है मैं यहाँ पे चाट मसाला यूज़ करूँगी। चाट मसाले के बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ नमक। नमक तकरीबन ऑलमोस्ट टू टेबल स्पून ही इसके अंदर ऑलमोस्ट जाएगा इसके अंदर नमक। अब इसके अंदर मैं डाल रही हूँ जी चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स जो है वो टू टेबल स्पून जाएंगे इसके अंदर, भर के टू टेबल स्पून जो है वो जाएगा इसके अंदर चिली फ्लेक्स। इसके बाद इसके अंदर पिसी हुई लाल मिर्च जाएगी, वो तकरीबन इसके अंदर डेढ़ टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर, गरम मसाला पाउडर इसमें डेढ़ टेबल स्पून जाएगा, ज़ीरा पाउडर इसमें वन टेबल स्पून जाएगा। उसके बाद इसके अंदर सूखा धनिया जो है साबुत वो जाएगा टू टेबल स्पून इसके अंदर। उसके बाद इसके अंदर धनिया पाउडर जाएगा वन टेबल स्पून भर के इसके अंदर डालना है। वन टीस्पून इसके अंदर जाएगी हल्दी और आधा टीस्पून इसके अंदर हम डालेंगे ज़रदा रंग।
अब जो है अब इसके अंदर हम डालेंगे सफ़ेद सिरका, तकरीबन टू टेबल स्पून जो है वो उसके अंदर सिरका डालेंगे। सब चीज़ों को हमने डाल लिया है। अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे कि सारे जो मसाले हैं वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएं। मसाले हमारे अच्छे तरीके से मिक्स हो गए हैं और ये देखें ये चिकन फ्राई है, इस तरह से हल्का सा कलर देना है कि लाइट लाइट सा कलर आ जाए, बहुत ज़्यादा उसको फ्राई नहीं करना वरना वो जूसनेस इसकी ख़त्म हो जाएगी। अब हम वन वन पीस पकड़ेंगे और दही के जो मिक्सचर हमने बनाया है इसके अंदर इसको हम अच्छी तरीके से इसको डिप करेंगे कि मसाला अच्छे तरीके से लग जाए। इसको हम जो है साइड पे ट्रे पे रखते जाएंगे। इसी तरह से हम एक एक करके उठाएंगे और उनको मसाला लगा लगा के इसको हम साइड पे रखते जाएंगे। सारे जो पीसेस हैं जब उनको मसाला जब लग जाए तो हम दोबारा पीसेस जो है वो उसके अंदर हम डिप करके रख देंगे कि जो मसाला वो अच्छी तरीके से सारे और अच्छे तरीके से सारे जो है ना चिकन के ऊपर लग जाए। इसको हम जो मिक्सचर को है इसको ओवरनाइट के लिए रखेंगे क्योंकि जितना अच्छे तरीके से हम ज़्यादा देर के लिए रखेंगे उतना अच्छा ये मैरिनेट होगा और उतना ही मज़ेदार ये बनेगा। सो इसको ओवरनाइट के लिए ज़रूर रखिएगा। अब यहाँ पे लिया मैंने प्रेशर, मेरा प्रेशर जो है वो टू इन वन है, उसका स्टीमर भी उसके साथ है। सो हम प्रेशर में ही बनाएंगे स्टीम का। इसके अंदर तकरीबन आप समझ लें एक लीटर हम तकरीबन पानी इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद इसके अंदर हम थोड़े से लौंग डालेंगे, थोड़ी सी इसके अंदर क्या कहते हैं ये दालचीनी का टुकड़ा हमने डाल दिया है, बड़ी इलायची डाल दी है और थोड़ा सा इसके अंदर हम जो है ज़ीरा वो ऐड कर देंगे। और इसके बाद हम ये जो इसके मेरे पास नीचे रखने की कोई जाली नहीं थी, ये तो माइक्रोवेव ओवन की होती हैं, वो मैंने इसके नीचे रख के तो इसके ऊपर इसकी प्लेट रख दी है। ये देखें चिकन हमारा अच्छे तरीके से मैरिनेट हो गया। अब हम इसके ऊपर ऊपर से ही ना थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर हम जो है ना ये तिल और जो साबुत जो धनिया है वो हम दोबारा से ऊपर ऊपर डालेंगे कि वो ज़रा अच्छा लगता है ऊपर से। अब हम सारे पीसेस को हम जो है वन बाय वन करके इसके अंदर लगा लेंगे। सारे पीसेस को इसके अंदर लगाना है क्योंकि सब ऊपर नीचे भी रख सकते हैं, ये नहीं कि आपने आधे रखने हैं, आप सारे एक साथ ऊपर नीचे रख देंगे वो अच्छे तरीके से पक जाता है, वो इसमें कोई नहीं, वो स्टीम के अंदर बहुत अच्छे तरीके से गल जाएंगे। सारे पीसेस डालने डाल दिए हैं और ये जो इसके ऊपर जो मिक्सचर बच गया था वो भी हमने ऊपर से डाल दिया है। और अब हम इसको लगा देंगे वेट। मैंने वेट लगा दिया, पंद्रह मिनट का इसको मैंने वेट लगाया, वैसे भी पका सकते हैं। और साथ में थोड़ी सी फ्राइज़ भी मैंने फ्राई कर ली थी। तो ये लें जी मज़ेदार सा स्टीम रोस्ट जो है बन के हो गया है रेडी। अब इसके ऊपर जो है मैंने फ्राई जो फ्राई की थी वो भी मैं इसके ऊपर डाल दूँगी क्योंकि फ्राइज़ तो बच्चों ने ज़रूर खानी होती हैं। और इसके साथ मैं जी चिल्ली गार्लिक सॉस डाल रही हूँ, इमली की सॉस है, ये मैंने घर में बनाई है, रेसिपी आपसे शेयर करूँगी। और साथ में केचप है, जो जिसको पसंद है वो वैसे खा सकता है।
ये Chicken Steam Roast जो है बहुत ही मज़ेदार और जूसी और सॉफ्ट बनता है। सॉफ्ट इतना होता है कि हाथ में पकड़ते ही टूट जाता है। सो आप सब इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं आपके फीडबैक का इंतज़ार करूँगी। इंशाअल्लाह ताला फिर मिलेंगे एक बहुत अच्छी रेसिपी के साथ। तब तक आप सब अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ एंड फ़ी अमानुल्लाह।